हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका Exam Study With Sangeeta में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे January 2022 से बनने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम January से बनने वाले 200 वन लाइनर क्वेश्चन को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं और आज मैं आपको सभी क्वेश्चन को उनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट डिटेल के साथ पढ़ाऊंगा। दोस्तों, आज हम वीक बाई वीक इस वीडियो को देखेंगे, यानी कि पहले हम फोर्थ वीक देखेंगे January का, उसके बाद थर्ड, सेकंड और फर्स्ट, और यहाँ से हम आप आपको आज मैं आपको 200 one liner question full detail के साथ कवर करवाने वाला हूँ। ये वीडियो आपके आने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, किस राज्य को पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, तो याद रखिएगा दोस्तों, केरल को अपना पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस मिला है। अब इसके बारे में जान लेते हैं क्या ये, तो देखिए, केरल वर्ल्ड एटलस भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस है, जिस, जिसने सभी प्रमुख आवासों में प्रजातियों के वितरण और बहुत यातायात के बारे में ठोस आधारभूत डेटा तैयार किया है, जिसे भविष्य के अध्ययन को प्रोत्साहन मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? तो ये की गई है उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको, आपको मिलेंगे। देखिए, भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थापित की गई है। इसमें सभी उन्नत उपकरण सुविधाएं हैं। यह setup Stade de France stadium Paris France में होने वाले 2024 पैरालंपिक में भारत की पदक संभावनाओं में सुधार करेगा। किसे प्रतिष्ठित उत्पत्ति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है अल्बर्ट बोलार्गा। किसको? अल्बर्ट बोलारा। ठीक है, वैश्विक फार्मास्यूटिकल दिग्गज फाइजर इंक के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अल्बर्ट बोलारा, बोलारा को प्रतिष्ठित उत्पत्ति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। उन्हें कोविड 19 vaccine Pfizer BioNTech Covid 19 vaccine के विकास में उनके प्रयास के लिए सम्मानित किया गया है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिष्ठित नासा कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय कौन बन गई हैं? तो उनका नाम है जाह्नवी डांगेती। क्या नाम है? जाह्नवी डांगेती। आंध्र प्रदेश की एक युवा लड़की जिनका नाम है जाह्नवी डांगेती ने हाल ही में अमेरिका के अलबामा में कैनेडी स्पेस सेंटर में नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम को पूरा कर लिया है, जिससे वह यह उपलब्धि हासिल करने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। किसे जम्मू कश्मीर का पहला दूध गांव घोषित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, तो इसका नाम है जेरी हैमलेट। ठीक है, जेरी हैमलेट। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में प्रशासन ने प्रशासन ने रियासी जिले में जेरी बस्ती को केंद्र शासित प्रदेश का पहला दूध गांव यानी कि मिल्क विलेज घोषित किया है और हैमलेट के लिए एकीकृत डेयरी विकास योजना के तहत संतावन और डेयरी फार्मों को मंजूरी दी गई है। किसने पहला जिला सुशासन सूचकांक जारी किया है? तो देखिए इसको किया है हमारे वर्तमान केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह जी ने। जम्मू कश्मीर के 20 जिलों के लिए भारत का पहला जिला सुशासन सूचकांक जारी किया गया। जिला सुशासन जिला सुशासन सूचकांक में शीर्ष पांच जिले कौन कौन से हैं, इनको भी याद रखिएगा। तो देखिए पहला है जम्मू, दूसरा है डोडा, इसके बाद है सावा, पुलवामा और पांचवा है श्रीनगर। किसे Washington DC South Asian Film Festival 2021 में International Association of Working Women Award से सम्मानित किया गया है? तो देखिए इनका नाम है सुष्मिता सेन। ठीक है, अभिनेत्री सुष्मिता सेन पूर्व मिस यूनिवर्स को उनके शो आर्या टू के लिए एक टीवी श्रृंखला में एक महिला अभिनेता द्वारा उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया है। किसने लखनऊ में सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब जीता है? राइट आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु। 2022 सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट 18 से 23 जनवरी 2022 तक लखनऊ उत्तर प्रदेश के बाबू बनारसी दास इंडोर स्टेडियम में आयोजित किया गया था, जिसमें एकल खिताब को जीत लिया है पीवी सिंधु ने। कौन भारत की पहली संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम युवा जलवायु चैंपियन बन गई हैं? तो इनका नाम याद रखिएगा दोस्तों, इनका नाम है प्राजक्ता कोली। क्या नाम है? प्राजक्ता कोली। याद रखिएगा प्राजक्ता कोली विभिन्न ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम आदि पर कंटेंट क्रिएट करती हैं। उन्हें विभिन्न वैश्विक सामाजिक अभियानों के माध्यम से मानसिक मानसिक स्वास्थ्य, महिलाओं के अधिकारों और बालिका बालिका शिक्षा के प्रति उनके योगदान के लिए यह उपलब्धि प्रदान की गई है।
अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2022 का थीम क्या है? तो इसका थीम है चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन। ठीक है, वैश्विक शांति और सतत विकास लाने में शिक्षा की भूमिका का जश्न मनाने के लिए हर साल 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस वर्ष इसका थीम क्या रहा? चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन। किस राज्य का चवालीसवां कोक बोरोक दिवस मनाया है? क्वेश्चन है किस राज्य ने चवालीसवां कोक बोरोक दिवस मनाया है? तो इसको मनाया है त्रिपुरा ने। इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, कोक बोरोक दिवस जिसे जिसे त्रिपुरी भाषा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, कोक बोरोक भाषा को विकसित करने के उद्देश्य से 19 जनवरी को भारतीय राज्य त्रिपुरा में प्रतिवर्ष इसको मनाया जाता है। यह दिन 1979 में कोक बोरोक की आधारिक भाषा के रूप में प्रारंभिक मान्यता का स्मरण करता है। प्लांट बेस्ड मीट कंपनी जिसका नाम है गुड डॉट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो, तो ये बने हैं ओलंपियन नीरज चोपड़ा। ठीक है, नीरज चोपड़ा जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे एयर इंडिया का नया सीएमडी नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो एयर इंडिया के नए सीएमडी नियुक्त किए गए हैं विक्रम देव देवदत्त। ठीक है, प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है इन्हें दत्त। AGMUT Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram और केंद्र शासित प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईएएस अधिकारी हैं। बात करेंगे एयर इंडिया लिमिटेड की, तो इसका इसकी स्थापना हुई 1932 में मुंबई में और मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। माइक्रोसॉफ्ट किस वीडियो गेमिंग कंपनी का अधिग्रहण करेगा? तो देखिए, माइक्रोसॉफ्ट ने एक्टिविजन ब्लिजार्ड को का अधिग्रहण करने की घोषणा की है। ये एक वीडियो गेमिंग कंपनी है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सशस्त्र बल ने एंटी आर्मर हथियार की आपूर्ति के लिए किसे चुना है? तो देखिए, इस कंपनी का नाम है साब। ठीक है, ये स्वीडिश रक्षा कंपनी है, ध्यान रखिएगा, साब स्वीडिश रक्षा कंपनी है जिसे भारतीय सशस्त्र बल ने एंटी आर्मर हथियार की आपूर्ति के लिए चुना है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2022 का थीम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2022 का थीम है चुनावों को समावेशी, सुलभ और सहभागी बनाना। ठीक है, भारत में हर साल 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसको भी याद रखिएगा। किस राज्य ने अपना कांगड़ा ऐप लॉन्च किया है? सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। दोस्तों, कांगड़ा ऐप, अपना कांगड़ा ऐप इसको लॉन्च किया है हिमाचल प्रदेश ने। ऐप का उद्देश्य पर्यटकों को परेशानी मुक्त परेशानी मुक्त अनुभव प्रदान करना और स्थानीय हस्तशिल्प की बिक्री को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे नेताजी रिसर्च ब्यूरो द्वारा नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये किए गए हैं दोस्तों जापान के पूर्व प्रधानमंत्री जिनका नाम है शिंजो आबे, ठीक है। शिंजो आबे को नेताजी रिसर्च ब्यूरो द्वारा नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। आईएलओ रिपोर्ट 2022 में वैश्विक बेरोजगारी का स्तर कितने मिलियन होने का अनुमान लगाया है? कितना मिलियन होने का अनुमान है? तो ये है 207 मिलियन। देखिए 2019 में 186 मिलियन की तुलना में 2022 में वैश्विक बेरोजगारी का स्तर 207 मिलियन होने का अनुमान लगाया गया है। आईएलओ तो याद रखिएगा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है और हिंदी में इसको कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और यदि इस संगठन की यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना पूछे तो स्थापना हुई थी 1919 में। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने किसे वर्ष 2021 का children word of the year घोषित किया है? तो देखिए ये शब्द है यानी कि वर्ड है एग्जाइटी, ठीक है, एग्जाइटी। अगला क्वेश्चन है कौन ICC men's T twenty international team of the year के कप्तान बने हैं? तो ये बने हैं पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम। ध्यान से सुनिए क्या है ये। तो देखिए पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम को 2021 के लिए ICC men's T twenty international team of the year का कप्तान बनाया गया है। ICC team of the year पुरुषों के क्रिकेट में 11 सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों को शामिल करती है जिन्होंने एक कैलेंडर वर्ष में अपने प्रदर्शन से सभी को प्रभावित किया है। सरकार ने कृषि में ड्रोन को लोकप्रिय बनाने के लिए कितने प्रतिशत सब्सिडी की घोषणा की है? तो देखिए एक सब्सिडी की घोषणा की गई है 40 से 100 परसेंट के बीच में। अभी कितनी भी हो सकती है, 45, 50, 55, ठीक है। तो 40 से 50 पर हंड्रेड परसेंट के बीच सब्सिडी की यहाँ घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे इफ्को यानी कि इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव के निदेशक मंडल से सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुना गया है? तो उनका नाम है दिलीप सांघवी, ठीक है। भारतीय किसान उर्वरक सहकार सहकारी, ठीक है, के निदेशक मंडल ने सर्वसम्मति से दिलीप सांघवी को सहकारिता का सत्रहवां अध्यक्ष चुना है। वह बलविंदर सिंह नकई का स्थान लेंगे जिनका पहले 11 अक्टूबर 2021 को निधन हो गया था। अगला क्वेश्चन है, किसे वैश्विक इंटरनेट निकाय ICANN द्वारा यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस स्टीयरिंग ग्रुप के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए ये है आपके विजय शेखर शर्मा। कौन है ये? तो ये पेटीएम के सह पेटीएम के संस्थापक हैं, ठीक है। दुनिया के सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति सेठ निर्नो डे ला फुअंते का कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो देखिए इनका निधन हुआ है 112 वर्ष की उम्र में।
जीवित सबसे बुजुर्ग व्यक्ति पुरुष के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड धारक हैं ये, जिनका नाम है सेट निर्नो डे ला फुएंते गार्सिया और ये स्पेन के हैं। इनका 112 वर्ष 341 दिन की आयु में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे राष्ट्रीय राजमार्ग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर विकास निगम लिमिटेड का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है चंचल कुमार। ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्या नाम इनका? चंचल कुमार। पनामा जंगल में खोजी गई वर्षा मेढक की एक नई प्रजाति का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है ग्रेटा थुनबर्ग के नाम पर। कौन है ग्रेटा थुनबर्ग? तो ये एक स्वीडिश पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। ठीक है दोस्तों, अब याद रखिएगा इस प्रजाति को, यानी कि इस मेढक की प्रजाति को प्रीस्टमांटिस ग्रेटा थुनबर्ग नाम दिया गया है। ठीक है, या लोकप्रिय लोकप्रिय रूप से ग्रेटा थुनबर्ग रेन फ्रॉग के नाम से भी इसको जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, the legend of Birsa Munda नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो देखिए, तुहिन ए सिन्हा और अंकिता वर्मा ने इस पुस्तक को लिखा है, जिसका नाम है the legend of Birsa Munda. Bharat सरकार ने किस दिन को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आंसर है तेईस जनवरी। भारत सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के उपलक्ष्य में तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है। इस साल नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती है। नेताजी का जन्म 23 जनवरी उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ संतानवे को हुआ था। जनवरी 2022 में जनवरी 2022 में सुभाष भौमिक का बहत्तर वर्ष की आयु में लंबी बीमारी के कारण निधन हो गया। वे कौन थे? तो ये भारत के एक पूर्व फुटबॉलर थे, याद रखिएगा। किसने बारबाडोस की प्रधानमंत्री के रूप में लगातार दूसरी बार जीत हासिल की है? तो ये की है मिया मोटली ने। किसने? मिया मोटली ने। याद रखिएगा, बारबाडोस, इसकी राजधानी है ब्रिज टाउन और मुद्रा है बारबाडोस डॉलर। इसरो ने कहा विकास इंजन का सफल परीक्षण किया है? तो सही आंसर है तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने विकास इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, जो भारत के पहले मानव वाहक रॉकेट को शक्ति प्रदान करेगा। अगला क्वेश्चन है, किसे prevention of money laundering act adjudicating authority का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये बनाए गए हैं अध्यक्ष इसके विनोद विनोदानंदन झा। क्या नाम है इनका? विनोदानंदन झा। किस महिला टीम ने हिमाचल प्रदेश में नवी राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप को जीता है? तो सही आंसर रहेगा लद्दाख ने। किसने जीता है? लद्दाख ने। जनवरी 2022 में रामचंद्रन नागास्वामी स्वामी का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो दोस्तों एक इतिहासकार थे और साथ ही साथ याद रखिएगा ये इतिहासकार के साथ प्रसिद्ध पुरातात्विक पुरातत्व पुरातत्वविद तमिलनाडु के पुरालेखविद थे, ठीक है, थे। और रामचंद्रन नागास्वामी था इनका नाम और इनका निधन हो गया है। कब? 91 की 91 एज में, ठीक है, इक्यानवे वर्ष की उम्र में। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है? तमिलनाडु सरकार के पुरातत्व विभाग के पहले ये निदेशक थे, ठीक है, पहले निदेशक थे ये रामचंद्रन नागास्वामी। कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? सही आंसर है 29, यानी कि 29। इसमें 15 लड़के हैं और 14 लड़कियां हैं। किस बैंक ने प्लेटिना फिक्स्ड डिपॉजिट योजना को शुरू किया है? तो प्लेटिना फिक्स्ड डिपॉजिट योजना इसे शुरू इसे शुरू किया है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। किस फिल्म ने 20वें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में एशियाई फिल्म प्रतियोगिता खंड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो देखिए इस फिल्म का नाम है कूझंगल, ठीक है, कूझंगल। भारत से पी एस विनोथ राज निर्देशित फिल्म जिसका नाम है कू कूझंगल झंगल ने 20वें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में एशियाई फिल्म प्रतियोगिता खंड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है। किसने ओ एम नामक ओमिक्रोन परीक्षण किट को विकसित किया है? तो देखिए इस किट को विकसित किया है ओ एम नामक ओमिक्रोन ओमिक्रोन परीक्षण किट को सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट ने। किसने? सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट ने। किन इंडियन मूवी को ऑस्कर 2022 के लिए आधिकारिक तौर पर शॉर्ट लिस्टेड किया गया है? तो देखिए पहली मूवी है यहाँ पर जय भीम और दूसरी है मराक्कर, ठीक है, याद रखिएगा जय भीम, मदर इंडिया, सलाम बॉम्बे और लगान के बाद ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाली चौथी भारतीय फिल्म बन गई है। किसे परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ओलंपियन नीरज चोपड़ा को। दोस्तों वह ओलंपिक में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले ट्रैक और फील्ड एथलीट हैं, ठीक है। नीरज भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर हैं, ध्यान रखिएगा। 2022 में संयुक्त राष्ट्र प्रलय स्मरण और शिक्षा मार्गदर्शन करने वाला विषय की दिवस का विषय क्या है, यानी कि थीम क्या है? तो इसका थीम है स्मृति, गरिमा और न्याय, ठीक है। होलोकॉस्ट के पीड़ितों की याद में अंतर्राष्ट्रीय स्मरण दिवस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस को 27 जनवरी को मनाया जाता है। किस देश ने भारत को सभी अनुबंधित सत्तर हजार A K two zero three assault rifle सौंप दी है? तो ये सौंपी है रूस देश ने। किस देश ने? रूस देश ने। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत रहा है पिचासीवें स्थान पर। देखिए ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 को जारी किया गया है, ठीक है। 2021 है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये पुराना क्वेश्चन है।
कोविड नाइन्टीन की वजह से लेट देरी हुई है इसको घोषित करने में, और ये 2022 में जनवरी के महीने में घोषणा की गई है इसकी, ठीक है, 2021 के इंडेक्स की, जिसमें भारत पिचासीवें स्थान पर है। रैंकिंग में तीन देश डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड अट्ठाईस का अट्ठा सॉरी अट्ठासी का स्कोर करके संयुक्त रूप से शीर्ष स्थान पर हैं। किसने ब्रांड फाइनेंस 2020 में दुनिया के मूल्यवान ब्रांड का खिताब बरकरार रखा है, यानी कि पहले स्थान पर कौन सी कंपनी रही है? तो ये है आपकी एप्पल, ठीक है। ब्रांड फाइनेंस 2022 ग्लोबल 500 रिपोर्ट के अनुसार एप्पल ने 2022 में भी सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में अपनी स्थिति बरकरार रखी है। पहले स्थान पर है एप्पल, दूसरे दूसरे पर है अमेजॉन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, और तीसरे पर रहा है गूगल। किसे असम सरकार ने असम वैभव सम्मान प्रदान किया है? सही आंसर है रतन टाटा। असम सरकार ने रतन टाटा को राज्य में कैंसर उपचार सुविधाओं की स्थापना में उनके योगदान के लिए असम वैभव सम्मान से सम्मानित किया है। लखनऊ की आईपीएल टीम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? क्वेश्चन है, लखनऊ की आईपीएल टीम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए इसका नाम किया गया है लखनऊ सुपर जॉइंट्स, ठीक है। लखनऊ की आईपीएल फ्रेंचाइजी ने जिसका स्वामित्व यानी कि जिसके मालिक हैं संजीव गोयनका के पास है, ठीक है, और का नाम बदलकर इंडियन प्रीमियर लीग मेगा नीलामी से पहले लखनऊ सुपर जॉइंट कर दिया गया है, ठीक है। जनवरी 2022 में मिलीन, मिलीना साल्विन का निधन हो गया, वे कौन थी? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कथक नृत्यांगना थी। अब देखिए खासियत क्या है, तो फ्रांस की प्रसिद्ध कथक नृत्यांगना थी ये मिलीना साल्विन, ठीक है, साल्विनी, इनका निधन हो गया। इटली में जन्मी साल्विनी नियमित रूप से भारत आती थी और खासकर केरल, जहां उन्होंने कथकली सीखी, और पेरिस में भारतीय नृत्य शैलियों के लिए एक स्कूल जिसका नाम है सेंटर मंडप को चलाया इन्होंने, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जनवरी 2022 में भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? इंपॉर्टेंट नाम है ये चरणजीत सिंह। दोस्तों ये भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान थे, इनका निधन हो गया है। इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए 90 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ और 1964 के टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय टीम के ये कप्तान थे, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। जम्मू कश्मीर पुलिस ने वरीयता के लिए कितने सर्वोच्च पुलिस पदक जीते हैं? तो देखिए जम्मू कश्मीर की पुलिस ने वीरता के लिए 115 पुलिस पदक जीते हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने इस वर्ष कुल दिए गए 189 यानी 189 पुलिस पदकों में से 115 पदक हासिल किए हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, किस टाइगर रिजर्व को प्रतिष्ठित टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है, ये दिया गया है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को। देखिए सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व ये इरोडा जिला तमिलनाडु में है। अब ये पुरस्कार दिया किसे जाता है? तो देखिए 2010 से बाघों की संख्या में दोगुनी होकर 80 होने के बाद प्रतिष्ठित टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया है इसको, ठीक है। एस टी आर के अलावा यानी कि सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व के अलावा नेपाल में बर्दिया नेशनल पार्क ने जंगली बाघों की आबादी को दुगना करने के लिए इस साल का ये इस पुरस्कार को जीता है। भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो देखिए भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र इसको स्थापित करने की घोषणा की गई है केरल में। क्या है ये? तो देखिए ध्यान सुनिए, डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल द्वारा केरल में ग्राफीन के लिए भारत का पहला नवाचार केंद्र छियासी दशमलव इकतालीस करोड़ रुपए में त्रिशूर में centre for materials for electronics technology technology के साथ स्थापित किया जाएगा। यह देश का पहला ग्राफीन अनुसंधान और विकास ऊष्मायन केंद्र होगा। भारत सरकार ने किसे मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है? तो देखिए भारत सरकार ने मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में अनंत नागेश्वर नागेश्वरन को नियुक्त किया है। किसने डिजिटल संसद ऐप को लॉन्च किया है? तो लोकसभा सचिवालय ने, ठीक है, लोकसभा सचिवालय ने डिजिटल संसद ऐप को लॉन्च किया है। दुनिया के सबसे बड़े कैनॉल लॉक का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर है नीदरलैंड। दुनिया के सबसे बड़े कैनॉल लॉक का उद्घाटन नीदरलैंड के एम्स्टर्डम बंदरगाह के एक छोटे से बंदरगाह शहर इजमुइडेन में किया गया है, ठीक है। समुद्र के ताले का उद्घाटन डच राजा बिलेन अलेक्जेंडर द्वारा किया गया। भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन कहाँ खुला है? तो ये खुला है गुड़गांव में, ठीक है। चार पहिया वाहनों के लिए 100 चार्जिंग पॉइंट की क्षमता वाला भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉनिक वाहन चार्जिंग स्टेशन गुरुग्राम में दिल्ली जयपुर राष्ट्रीय राजमार्ग पर खोला गया है। इससे पहले भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन नवी मुंबई में स्थित था। किसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नामित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। तो सही आंसर है पुष्प कुमार जोशी। पुष्प कुमार जोशी को हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। पुस्तक a little book of India celebrating 75 years of independence को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक के राइटर हैं रस्किन बॉन्ड। दोस्तों इस इंपॉर्टेंट बुक है, ध्यान रखिएगा। रस्किन बॉन्ड की जितनी भी बुकें जो लेटेस्ट होती हैं, जो नई छपती हैं, जो नई प्रकाशित होती हैं, वो एग्जाम के दृष्टिकोण से सभी इंपॉर्टेंट रहती हैं।
विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस 2022 का थीम क्या है? तो देखिए इसका थीम है गरीबी से संबंधित बीमारियों की उपेक्षा को समाप्त करने के लिए, समाप्त करने के लिए स्वास्थ्य समानता हासिल करना। विश्व उपेक्षिता उष्णकटिबंधीय रोग दिवस हर साल 30 जनवरी को एक महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्वास्थ्य चुनौती के रूप में उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कुष्ठ दिवस, विश्व कुष्ठ रोग दिवस 2020 का थीम क्या है? तो इसका थीम है यूनाइटेड फॉर डिग्निटी। ठीक है, विश्व कुष्ठ दिवस यानी कि वर्ल्ड लेप्रोसी डे हर साल जनवरी के आखिरी रविवार को विश्व स्तर पर मनाया जाता है और 2022 में इसको 30 जनवरी को मनाया गया है। क्वेश्चन नंबर एक, उनतीस शावकों को जन्म देने वाली प्रसिद्ध कॉलर वाली बाघनी का निधन कहाँ हुआ है? तो देखिए इसका निधन हुआ है मध्य प्रदेश के पेंच टाइगर रिजर्व में। ठीक है, देखिए भारत की सुपर मॉम बाघनी, ठीक है, भारत की सुपर मॉम बाघनी जिसे कॉलर वाली बाघनी के नाम से जाना जाता था, का वृद्ध अवस्था के कारण मध्य प्रदेश के पेंच टाइगर रिजर्व में निधन हो गया है। कॉलर वाली बाघनी अपने जीवन काल में उनतीस शावकों को जन्म देने के लिए जानी जाती थी, जिसे विश्व रिकॉर्ड माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने दुबई में अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में स्वर्ण पदक जीता है? तो देखिए इनका नाम है सुमित भाले। ठीक है, महाराष्ट्र के लावनी कलाकार फुलवारी तालुका के सुमित भाले ने दुबई में अंतर्राष्ट्रीय लोक महोत्सव में स्वर्ण पदक जीता है। विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज कहाँ प्रदर्शित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो इसको लोंगेवाला, लोंगेवाला में किया गया है, ठीक है, प्रदर्शित। ये भारत पाकिस्तान की सीमा पर है, ठीक है, लोंगेवाला। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ जान लेते हैं। 15 जनवरी 2022 को सेना दिवस मनाने के लिए खादी के कपड़े से बना दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शित किया गया। इसे जैसलमेर में भारत पाकिस्तान की सीमा पर लोंगेवाला में प्रदर्शित किया गया है। अब इसकी खासियत देखिए, स्मारकीय राष्ट्रीय ध्वज 225 फीट लंबा, 150 फीट चौड़ा और वजन में लगभग 1400 किलोग्राम का है। ठीक है, झंडे को बनाने में 245 मीटर हाथ से बुने हुए, हाथ से काते हुए खादी कॉटन बंटिंग, बंटिंग का इस्तेमाल किया गया है। यह तैंतीस हजार सात सौ पचास वर्ग फुट के क्षेत्र को कवर करता है। और साथ ही साथ याद रखिएगा, ध्वज में अशोक चक्र का ब्याज 30 फीट है।
भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव कौन होगा? तो ये होगा केरल का कुंबलांगी। क्या नाम है इसका गांव का? कुंबलांगी, ये केरल में है, ठीक है। केरल का कुंबलागी लांगी देश की पहली सैनिटरी नैपकिन मुक्त पंचायत बनाने के लिए तैयार है। यह कदम अवलकाई पहल का हिस्सा है। किसका? अवलकाई पहल का हिस्सा है। भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन बनी है? तो देखिए इनका नाम है गोलकीपर सुनीता सॉरी सबिता पूनिया। सबिता पूनिया भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान बनी है। गोलकीपर सबिता पूनिया मस्कट में आगामी महिला एशिया कप में भारत का नेतृत्व करेंगी, क्योंकि हॉकी इंडिया ने इस आयोजन के लिए 18 सदस्यीय टीम का नाम रखा है, जिसमें 16 खिलाड़ी शामिल हैं। कौन मिसेज वर्ल्ड 2022 की विजेता बनी है? तो उनका नाम याद रखिएगा साइलिन फोर्ड, ठीक है, साइलिन फोर्ड। साइलिन फोर्ड अमेरिका के ओहियो के ग्रानविले की रहने वाली हैं। उन्हें 19 दिसंबर 2021 को वार्षिक श्रीमती अमेरिकी प्रतियोगिता भी इन्होंने जीती थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने सिडनी टेनिस क्लासिक फाइनल में पुरुषों का एकल खिताब जीता है? तो उनका नाम है असलान करात्सेवे, ठीक है, ये दोस्तों रूस के हैं। कहाँ के? रूस के। और यही बात करें सिडनी टेनिस क्लासिकल में महिला, तो महिला एकल का खिताब जीता है पाउला बाडोस ने, ठीक है, ये स्पेन की है। कहाँ की? स्पेन की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, जनवरी 2022 में पंडू सॉरी पंडित सॉरी पंडित बिरजू महाराज का तिरासी वर्ष की उम्र में आयु में निधन हो गया, वे कौन थे? तो दोस्तों बिरजू महाराज ये एक कथक नर्तक थे, ठीक है, महान कथक नर्तक पंडित बिरजू महाराज का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। दूस की, देश के दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण के प्राप्तकर्ता थे ये, ठीक है। उनके शिष्यों और अनुयायियों द्वारा प्यार से पंडित जी या महाराज जी इनको कहा जाता था। अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? तो उनका नाम है कवित्री माया एंजेलो, ठीक है, याद रखिएगा अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बन गई है? तो इनका नाम है कवित्री माया एंजेलो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा इसको। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने पूरी तरह से अफ्रीका महाद्वीप में विकसित अपना पहला उपग्रह तारामंडल लॉन्च किया है? तो ये किया है दक्षिण अफ्रीका ने। दक्षिण अफ्रीका ने पूरी तरह से अफ्रीका महाद्वीप में विकसित अपना पहला उपग्रह तारामंडल को लॉन्च किया है। अमेरिकी एरोस्पेस कंपनी स्पेस एक्स के ट्रांसपोर्टर थ्री मिशन के हिस्से के रूप में तीन स्थानीय रूप से उत्पादित नैनो सैटेलाइट्स जो देश के पहले समुद्री डोमेन जागरूकता उपग्रह उपग्रह नक्षत्र को बनाते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका में कैप कैनावेरल से इसको लॉन्च किया गया है।
ग्लोबल प्राइवेट बैंकिंग अवार्ड 2021 में किस बैंक ने को भारत में सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक के रूप में नामित किया गया है? तो सही आंसर है एचडीएफसी बैंक। देखिए, यह पुरस्कार पर्यावरण, सामाजिक और शासन रणनीतियों में डिजिटलीकरण, संचार और निवेश सहित प्रमुख रुझानों में तेजी लाने में योगदान के लिए इसको दिया गया है। बात करें एचडीएफसी बैंक की तो इसका मुख्यालय मुंबई में है। स्थापना का समय याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरानवे। किसने इनइक्वलिटी किल्स रिपोर्ट को जारी किया है? तो देखिए, इनइक्वलिटी किल्स रिपोर्ट इसको जारी किया है ऑक्सफैम इंडिया ने, ठीक है। Oxfam India inequality kills report के अनुसार भारत के सबसे अमीर परिवारों की संपत्ति 2021 में रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गई। रिपोर्ट में भारत को बहुत असमान देश के रूप में वर्णित किया गया था, क्योंकि भारत में शीर्ष 10 लोगों के पास 57% संपत्ति है, वहीं निचले आधे हिस्से की हिस्सेदारी 13% रही है। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तोशिकी केफू का निधन हुआ है? तो देखिए, ये सही आंसर इसका जापान, ठीक है। ये जापान देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे, क्या नाम है इनका? तोशिकी केफू। क्या नाम है? तोशिकी केफू। हाल ही में सेना दिवस का सेना दिवस कब मनाया गया है, यानी कि आर्मी डे? तो इसको 15 जनवरी को मनाया गया है। और याद रखिएगा 2022 में ये सेना दिवस का चौहत्तरवां स्थापना दिवस था, ठीक है, चौहत्तरवां भारतीय सेना दिवस था, ये इस बात को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि एमडी एंड सीईओ के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? तो इनका नाम है इत्तारा डेविस, ठीक है, इत्तारा डेविस। बात करें उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक की तो इसका मुख्यालय बेंगलोर में है और इसके संस्थापक हैं समित घोष। कौन है? समित घोष। और स्थापना की बात करें तो स्थापना हुई इसकी 2017 में। किसे परिधान निर्यात संवर्धन परिषद का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है नरेंद्र कुमार गोयनका, ठीक है। देखिए, परिधान निर्यात संवर्धन परिषद, इसकी स्थापना हुई थी 1978 में और मुख्यालय इसका गुड़गांव में है। कहां पर? गुड़गांव में। किसे भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है रघुवेंद्र तंवर, ठीक है, रघुवेंद्र तंवर, ठीक है। भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद स्थापना याद रखिएगा 1972 में हुई और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। किस मंत्रालय ने रक्षा पेंशन शिकायत निवारण पोर्टल की स्थापना की है? तो आंसर है रक्षा मंत्रालय, ठीक है। क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने रक्षा पेंशन शिकायत निवारण की निवारण पोर्टल की स्थापना की है? तो यह है रक्षा मंत्रालय।
किस देश के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम बाउबकर कीता का निधन हुआ है? तो दोस्तों इब्राहिम बाउबकर कीता ये माली देश के पूर्व राष्ट्रपति थे और इनका निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में शांति देवी का निधन हुआ, वे कौन थी? तो देखिए इंपॉर्टेंट शख्सियत थी ये शांति देवी, ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थी। देखिए खासियत देख लीजिए, विशेषता गरीबों की आवाज के रूप में याद की जाने वाली उड़ीसा की, कहाँ की? उड़ीसा की सामाजिक कार्यकर्ता और पद्मश्री से सम्मानित शांति देवी का निधन हो गया है। वे 88 वर्ष की थीं, ठीक है। उन्हें लुंगडी देवी भी कहा जाता था। वह वंचित समुदाय के प्रति समर्पण और उड़ीसा में माओवादी प्रभावित क्षेत्रों में शांति बहाल करने के लिए जानी जाती थीं। किस भारतीय ने मिसेज वर्ल्ड 2022 में प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय पोशाक का पुरस्कार जीता है? कौन सा राष्ट्रीय पोशाक का पुरस्कार? तो इनका नाम है नवदीप, नवदीप कौर, ठीक है, नवदीप कौर। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, ठीक है, यानी कि हम एनडीआरएफ की बात कर रहे हैं, नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स ने अपना सत्रहवां स्थापना दिवस कब मनाया है? तो सत्रहवां स्थापना दिवस ने मनाया है 19 जनवरी 2022 को। कब? 19 जनवरी 2022 को। कचाई लेमन फेस्टिवल का 18 संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है मणिपुर में। देखिए दो दिवसीय कचाई लेमन फेस्टिवल का अठारहवां संस्करण मणिपुर में उखरुल, उखरुल जिले के कचाई गांव के स्थानीय मैदान में शुरू हुआ है। इस अनोखे प्रकार के नींबू फल को बढ़ावा देने और नींबू किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए हर साल कचाई लेमन फेस्टिवल आयोजित किया जाता है। किसने विश्व आर्थिक मंच के दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन 2022 को संबोधित किया है? तो इसको संबोधित किया है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। वेस्टइंडीज के किस पूर्व क्रिकेटर को नाइटहुड का सम्मान मिला है? तो देखिए इनका नाम है क्लाइव लॉयड, ठीक है, वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान रहे ये, इनका नाम है क्लाइव लॉयड ने क्रिकेट के खेल के प्रति उनकी सेवाओं के लिए विंडसर, विंडसर कैसल में Duke of Cambridge Prince William से नाइटहुड को प्राप्त किया है। नवी महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 कहाँ शुरू हुई है? तो ये हुई है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के आइस स्केटिंग रिंग काजा में ये शुरू हुई है। किसने अपना पहला सुपर 500 खिताब जीता है? तो ये जीता है लक्ष्य सेन ने। देखिए हम बात कर रहे हैं बैडमिंटन की, ठीक है, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन ने इंडिया ओपन 2022 के पुरुष एकल फाइनल में सिंगापुर के विश्व चैंपियन लोह कीन यू को हराकर अपना पहला सुपर 500 खिताब अपने नाम किया है।
यूपीआई ऑटो पे शुरू करने वाली पहली दूरसंचार कंपनी कौन बनी है? तो ये बनी है जियो। कौन बन गई है? जियो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस दिन को राष्ट्रीय स्टार्टअप राष्ट्रीय स्टार्टअप के रूप में घोषित किया है? तो 16 जनवरी को दोस्तों। किसको? 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में घोषित किया गया है। कौन सा देश अपनी नौसेना के लिए ब्रह्मोस सौर सौर आधारित क्रूज मिसाइल सिस्टम खरीदने का ऑर्डर देने वाला पहला विदेशी देश विदेशी देश बन गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, तो ये बना है फिलीपींस। भारत ने विदेशी मुद्रा संकट से उबरने के लिए किस देश को समर्थन दिया है? तो ये समर्थन दिया है श्रीलंका को। देखिए, भारत ने श्रीलंका को अपने घटते विदेशी भंडार के निर्माण और खाद्य आयात के लिए 900 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण की वित्तीय सहायता की घोषणा की है। पूर्वोत्तर राज्यों की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए किस अभियान को शुरू किया गया है? तो इसका नाम है नॉर्थ ईस्ट ऑन व्हील्स अभियान। ठीक है, क्या नाम है? नॉर्थ ईस्ट ऑन व्हील्स अभियान। अडानी समूह ने स्टील मिल विकसित करने के लिए किस देश के पोस्को के साथ समझौता किया है? तो ये किया है दक्षिण अफ्रीका के साथ, सॉरी दक्षिण कोरिया के साथ, माफी चाहूंगा, दक्षिण कोरिया के साथ किया है। किसके साथ? दक्षिण कोरिया। हाल ही में डी ओन लैंडोर का निधन हुआ, वे कौन थे? तो ये एक एथलीट थे। ठीक है, 2020 ओलंपिक में 400 मीटर की दौड़ में भाग लेने वाले ओलंपिक एथलीट डी ओन लैंडोर का 29 वर्ष की आयु में टेक्सास, संयुक्त राज्य अमेरिका में एक घातक कार दुर्घटना के कारण निधन हो गया है। यस म्यूचुअल फंड का नया नाम क्या होगा? तो देखिए, यस म्यूचुअल फंड का नया नाम होगा white oak capital mutual fund. ठीक है, white oak capital mutual fund. किस देश ने एरो थ्री का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया है? तो यह है इजराइल। ठीक है, इजराइल देश ने एरो थ्री का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया है। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में हरिपाल सिंह आहलूवालिया का निधन हुआ, वे कौन थे? तो हरिपाल सिंह आहलूवालिया ये एक पर्वतारोही थे। ठीक है, प्रसिद्ध पेशेवर पर्वतारोही मेजर हरिपाल सिंह आहलूवालिया आहलूवालिया का हाल ही में निधन हो गया है। मेजर हरिपाल सिंह आहलूवालिया अर्जुन पुरस्कार 1965 में, पद्मश्री 1965 में और पद्म विभूषण 2002 और 2009 में आजीवन उपलब्धि के लिए इन्हें तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहित्यिक तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में सबसे ज, सबसे ज्यादा पसंदीदा यूपीआई लाभार्थी बैंक कौन बन गया है? तो ये बन गया है पेटीएम पेमेंट बैंक। ठीक है, भारत में सबसे बड़ा और सबसे तेजी से बढ़ने वाला यूपीआई लाभार्थी बैंक बन गया है ये। ठीक है, पेटीएम पेमेंट बैंक। यह एक महीने में 926 मिलियन से अधिक यूपीआई लेन देन का मील का पत्थर हासिल करने वाला देश का पहला लाभार्थी बैंक बना है।
जनवरी 2022 में नारायण देवनाथ का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया, वे कौन थे? तो दोस्तों ये एक प्रसिद्ध बंगाली कॉमिक्स कलाकार थे, ठीक है, बंगाली कॉमिक्स कलाकार थे नारायण देवनाथ, ठीक है, नारायण देवनाथ। किसने मध्यम, छोटे और सूक्ष्म उद्यमों यानी कि एस एम ई एस व्यापारियों को तत्काल डिजिटल क्रेडिट प्रदान करने के लिए गूगल पे के साथ समझौता किया है? ये किया है इंडिफी ने। किसने? इंडी इंडिफी ने किया है समझौता। किसने पहली बार यातायात के लिए अपना इन्फिनिटी ब्रिज खोला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये खोला है दुबई ने। दुबई संयुक्त अरब अमीरात में प्रतिष्ठित इन्फिनिटी ब्रिज को औपचारिक रूप से पहली बार 16 जनवरी 2022 को यातायात के लिए खोल दिया गया। इसका डिजाइन इन्फिनिटी के गणितीय चिन्ह जैसा है। यह ब्रिज 300 मीटर लंबा और 22 मीटर चौड़ा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 20वां ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो ये बांग्लादेश के ढाका में शुरू हुआ है। कहाँ पर? बांग्लादेश के ढाका में। किसे फीफा फुटबॉल पुरस्कार 2021 में, देखिए यहाँ पर 21 लिखा है, इसका मतलब ये नहीं है कि एक साल पुराना क्वेश्चन हो गया, यह भी जनवरी की बात है, ठीक है। पुरस्कारों की घोषणा करने में देरी हो रही है कोविड नाइन्टीन के कारण, ठीक है, तो 21 का पुरस्कार 22 में घोषणा की गई है। किसे फीफा फुटबॉल पुरस्कार 2021 में पुरुष फुटबॉल में सर्वश्रेष्ठ फीफा खिलाड़ी से सम्मानित किया गया? तो देखिए इनका नाम है रॉबर्ट लेवांडोवस्की, ठीक है, लेवांडो लेवांडोवस्की, ठीक है, पोलैंड देश के हैं दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। अब यही बात करें महिला खिलाड़ी की, महिला खिलाड़ी किसे चुना गया? तो उनका नाम है एलेक्सिया पुट पुटेलस, ठीक है, एलेक्सिया पुटेलस। पुस्तक Bose the untold story of an inconnectivity in inconvenient nationalist की को किसने लिखा है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक हैं चंद्रचूर घोष। कौन है? चंद्रचूर घोष। किसे यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया? तो उनका नाम है रॉबर्टा मैटसोला, ठीक है, रॉबर्टा मैटसोला को यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया है। हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर कारगिल युद्ध के नायक कैप्टन विक्रम बत्रा की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो ये हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में किया गया है। कहां पर? पालमपुर में। किसे द नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2021 में देश का सर्वश्रेष्ठ एक्सेलेट एक्सेलेरेटर पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है इंडिया एक्सेलेरेटर को, ठीक है, इंडिया एक्सेलेरेटर को। देखिए इंडिया एक्सेलरेटर को स्टार्टअप इंडिया द्वारा आयोजित द नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2021 में देश का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है। यह देश के प्रमुख सीड एक्सेलरेट में से एक है और ग्लोबल एक्सेलरेटर नेटवर्क से जुड़ा एकमात्र एक्सेलरेटर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने श्रम एवं रोजगार मंत्रालय में अपर सचिव के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? तो ये दी गई है शशांक गोयल को। किसको? शशांक गोयल को। वे नाइन उन्नीस सौ नब्बे बैच के आईएएस अधिकारी हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। बॉम्बे इंडस्ट्री एसोसिएशन ने किसको अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो उनका नाम है नेविल सांघवी। क्या नाम है? नेविल सांघवी। इन्होंने संजय शाह को रिप्लेस किया है। किसको? संजय शाह को। किसने 17 जनवरी 2022 को पहली डीटीसी इलेक्ट्रिक बस को हरी झंडी दिखाई है? तो ये दिखाई है अरविंद के अरविंद केजरीवाल ने। ठीक है, दिल्ली परिवहन निगम यानी कि डीटीसी अप्रैल 2022 तक 300 अतिरिक्त ई बस खरीदेगा। यह एक बार चार्ज करने पर इलेक्ट्रिक बसें 120 किलोमीटर तक सफर तय कर सकती हैं। किसने 2021 के सर्वश्रेष्ठ शिल्प गांव के लिए 2021 का अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है Kerala arts and craft crafts village ने। ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहे दोस्तों ये क्वेश्चन रेलवे के स्टूडेंट के लिए खास तौर पर। देखिए, भारतीय रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद को किस रूप में नामित करने का निर्णय निर्णय की घोषणा की है? तो देखिए, अब ट्रेन गार्ड को ट्रेन मैनेजर बोला जाएगा। ठीक है, अब यहाँ ध्यान से सुन लीजिए, देखिए क्या लिखा है, असिस्टेंट गार्ड और गुड्स गार्ड को अब असिस्टेंट पैसेंजर ट्रेन मैनेजर और गुड्स ट्रेन मैनेजर के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, वहीं मेल अथवा एक्सप्रेस गार्ड को मेल एक्सप्रेस ट्रेन मैनेजर के रूप में जाना जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक, किसने दिसंबर माह के लिए ICC player of the month award को जीता है? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का एजाज पटेल। देखिए, भारत में जन्मे न्यूजीलैंड के क्रिकेटर एजाज पटेल ने मुंबई में दूसरे टेस्ट में विराट कोहली एंड कंपनी के खिलाफ 10 विकेट के शानदार प्रदर्शन के बाद दिसंबर के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है। अगला क्वेश्चन है, किसने 2022 मेलबर्न समरसेट टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता? तो सही आंसर है राफेल नडाल ने। किसने भारत की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन को लॉन्च किया है? राइट आंसर है खादी और ग्रामोदय आयोग ने। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर, खादी और ग्रामोदय आयोग ने गाजियाबाद के सिरोर गांव में देश की पहली mobile honey processing van launch की है। यह मोबाइल शहद प्रसंस्करण इकाई 8 घंटे में 300 किलोग्राम शहद तक संशोधित कर सकती है।
भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? राइट आंसर है हैदराबाद में। दोस्तों हैदराबाद तेलंगाना में भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। संग्रहालय में भारत के विभिन्न हिस्सों से लगभग 35 विभिन्न प्रकार के चट्टानों को प्रदर्शित किया गया, जिनकी उम्र 3.3 बिलियन वर्ष से लेकर पृथ्वी के इतिहास के लगभग 50 मिलियन वर्ष तक है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में किस राज्य को जल संरक्षण प्रयासों में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है उत्तर प्रदेश। देखिए वर्ष 2020 के लिए तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा की गई है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में उत्तर प्रदेश को जल संरक्षण प्रयासों में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में चुना गया। इसके बाद क्रमशः राजस्थान एवं तमिलनाडु का स्थान है। किस इंश्योरेंस कंपनी ने हैशटैग बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ अभियान को शुरू किया है? आंसर है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस। भारतीय state bank general insurance company limited ने टैक्स बचाने के लिए स्वास्थ्य बीमा खरीदने की आवश्यकताओं के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हैशटैग बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ नामक अभियान को शुरू किया है। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his India of India his idea of India को किसने लिखा है? तो देखिए इस पुस्तक के राइटर हैं धीरेन्द्र झा। कौन है? धीरेन्द्र झा। कौन शीतकालीन ओलंपिक के लिए टारगेट ओलंपिक पोडियम योजना में शामिल हुए हैं? ये तो ये हुए हैं मोहम्मद आरिफ खान। भारत के खेल मंत्रालय के मिशन ओलंपिक सेल ने इस फरवरी में बीजिंग चीन में होने वाले शीतकालीन ओलंपिक तक लक्ष्य ओलंपिक पोडियम योजना कोर ग्रुप में alpine skiing skiing alpine skiing athlete Mohammad Arif Khan को शामिल करने को मंजूरी दे दी है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर जीतने वाले पहले अश्वेत व्यक्ति का निधन हुआ, उनका नाम क्या है? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनका नाम याद रखिएगा सिडनी पोइटियार। 1964 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अकादमी पुरस्कार जीतने वाले बहामियन बहामियन अमेरिकी अभिनेता सिडनी पो पोइटियार का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। किसे पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक का नया महासचिव नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है हैथम अल घिश। ठीक है, पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ने कुवैती तेल कार्यकारी हैथम अल घिश को अपना नया महासचिव नियुक्त किया है। अब देखिए OPEC, organisation of the petroleum exporting country, इसका फुल फॉर्म है। मुख्यालय इसका वियना ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, और याद रखिएगा इसकी स्थापना सितंबर 1960 में बगदाद इराक में की गई थी।
देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री के पंजाब दौरे के दौरान सुरक्षा चूकों की जांच के लिए किस कमेटी का गठन किया गया है? तो इस कमेटी का नाम है सुधीर कुमार सक्सेना कमेटी। ये तीन सदस्यीय कमेटी है। इसकी अध्यक्षता कैबिनेट सचिव के सचिवालय के सचिव सुधीर कुमार सक्सेना करेंगे। इसमें बलवीर सिंह संयुक्त निदेशक और आईबी और सुरेश आईजी एसपीजी भी शामिल है। एलएलसी ने ऑल वुमेन मैच आधिकारिक टीम का एम्बेसडर किसे नामित किया है? तो सही आंसर है झुल्लन गोस्वामी को। लीजेंड्स लीग क्रिकेट ने झुल्लन गोस्वामी को एलएलसी की महिला आधिकारिकता पहल को बढ़ावा देने और क्रिकेट में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए अपनी ऑल वुमेन मैच आधिकारिकता टीम में एक राजदूत के रूप में नियुक्त किया है। किसे Indian Council of Medical Research ने राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना है? तो देखिए इनका नाम है doctor Satish Adiga. In vitro fertilization के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए इन्हें डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार के लिए चुना गया है। ठीक है, किसने विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 को जीता है? तो इनका नाम याद रखिएगा नोदिरबेक अब्दुसत्तोरोव। ठीक है, नोदिरबेक अब्दुसत्तोरोव ने विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 को जीता है। किसने चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर है राजनाथ सिंह। हमारे रक्षा मंत्री ने चंडीगढ़ में चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। किसने बच्चों के खिलाफ अपराध और हिंसा का मुकाबला करने की दिशा में अपने काम के लिए सिल्वर श्रेणी में स्कॉच अवार्ड को जीता है? तो राइट आंसर है फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी ने। ठीक है, हाल ही में मार्लिन बर्गमैन का निधन हुआ, वे कौन थी? तो ये गीतकार थी। ठीक है, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑस्कर, एमी और ग्रेमी विजेता अमेरिकी गीतकार और सॉन्ग राइटर मार्लिन बर्गमैन का निधन हो गया। बर्गमैन ने गीत लेखन के लिए अपने पति एलन बर्गमैन के साथ सहयोग किया था। किसने 2022 Adelaide International first tennis tournament को जीता है? तो देखिए इनका नाम है गेल मोन फिल्स। ठीक है, ये फ्रांसीसी टेनिस खिलाड़ी हैं। देखिए इस टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब जीता है एस्ले वार्टी जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं, और पुरुष एकल का खिताब रोहन बोपन्ना और राजकुमार रामनाथन ने जीता है जो कि भारतीय हैं। और महिला डबल की बात करें तो एस्ले वार्टी और स्टॉर्म सैंडर्स जो कि ऑस्ट्रेलिया की है, इन्होंने जीता है महिला डबल का खिताब। किस राज्य ने लोसांग यानी कि नामसुंग महोत्सव मनाया है? तो ये सिक्किम ने मनाया है। देखिए लोसांग प्रतिवर्ष भारतीय राज्य सिक्किम में तिब्बती चंद्र कैलेंडर के दसवें महीने के अठारहवें दिन मनाया जाता है, जो फसल के मौसम की शुरुआत का एक प्रतीक है।
प्रधानमंत्री ने किस दिन को सालाना वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो आंसर है 26 दिसंबर। वर्ष 2022 से 26 दिसंबर को हर साल वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इस दिन चार साहिबजादों, गुरु गोविंद सिंह जी के चार पुत्र थे ये, के साहस को श्रद्धांजलि के रूप में मनाया जाएगा, जिन्होंने सत्रहवीं शताब्दी में शहादत प्राप्त की थी। ग्लोबल ग्लोब अवार्ड्स 2022 में बेस्ट फिल्म ड्रामा के लिए किसे चुना गया? तो देखिए इस फिल्म का नाम है the power of the dog, ठीक है, the power of the dog. Rail यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेलवे ने किस मिशन को लॉन्च किया है? तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये इस मिशन का नाम है मिशन अमानत। क्या नाम है? मिशन अमानत। भारत का पहला हेली हब कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये गुरुग्राम में किया जाएगा। हरियाणा सरकार ने घोषणा की है कि गुरुग्राम को सभी विमानन सुविधाओं के साथ भारत का पहला हेली हब मिलेगा। हेली हब भारत में अपनी तरह का पहला ऐसा होगा जिसमें हेलीकॉप्टर के लिए एक ही स्थान पर सभी सुविधाएं होंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कन्नड़ लेखक चंद्रशेखर पाटिल का निधन हुआ, इन्हें किस अन्य नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों ये चंपा के नाम से प्रसिद्ध थे। बयासी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। वह कन्नड़ भाषा के कार्यकर्ता, कवि और नाटककार थे और इन्होंने कन्नड़ साहित्य परिषद के अध्यक्ष, कन्नड़ विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में भी काम किया है। नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का नवा संस्करण किस राज्य में संपन्न हुआ है? तो ये असम के गुवाहाटी में संपन्न हुआ है नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का नवा संस्करण। एक ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म रिन्यू बाय ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये बनाए गए हैं अभिनेता राजकुमार राव। कौन कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने हैं अली खान इस्माइलोव, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अली खान इस्माइलोव कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने हैं। देखिए कजाकिस्तान की राजधानी है नूर सुल्तान और मुद्रा है कजाकिस्तान टेन। किसे चीनी मोबाइल निर्माता वीवो को आईपीएल टाइटल प्रायोजक के रूप में प्रतिस्थापित किया गया है? तो देखिए वीवो को प्रतिस्थापित करेगा टाटा समूह, ठीक है। टाटा समूह ने चीनी मोबाइल फोन निर्माता वीवो को 2022 और 23 सीजन के लिए आईपीएल के शीर्षक प्रायोजक के रूप में बदल दिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के सबसे पुराने भालू जिसका नाम था गुलाबो, ठीक है, ध्यान रखिएगा, का किस राष्ट्रीय उद्यान में निधन हो गया है? तो ये हुआ है वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक है। भारत की सबसे उम्रदराज मादा स्लॉथ भालू जिसका नाम था गुलाबो।
का मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित, देखिए मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित वन विहार राष्ट्रीय उद्यान एवं चिड़ियाघर में निधन हो गया। गुलाबो देश का सबसे पुराना सुस्त भालू था और इसका निधन निधन 40 वर्ष की उम्र में हो गया है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कौन अनुवांशिकी रूप से संशोधित सुअर से हृदय प्रत्यारोपण प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला व्यक्ति बन गया है? तो इनका नाम है डेविड बेनेट। ठीक है, एक अमेरिकी व्यक्ति अनुवांशिकी रूप से संशोधित सुअर से हृदय प्रत्यारोपण प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला व्यक्ति बन गया है। संतावन वर्षीय डेविड बेनेट बाल्टीमोर में सात घंटे की प्रायोगिक प्रक्रिया के तीन दिन बाद अच्छा काम ये कर रहा है। किस राज्य सरकार ने राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर है असम। देखिए इसमें असम के एक लाख पचहत्तर हजार से अधिक डेयरी किसानों को लाभ मिलेगा। इस समझौता ज्ञापन के तहत दो पशु चारा और जैविक खाद निर्माण इकाई भी स्थापित की जाएंगी। किसने पावर एंड एनर्जी श्रेणी में स्कॉच रजत पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है दिल्ली विद्युत नियामक उद्योग ने। सतत पर्यावरण पर ध्यान केंद्रित करते हुए सस्ती कीमत पर गुणवत्ता, पहुंच और बिजली की उपलब्धता सुनिश्चित करने की दिशा में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। किसे पंजाब सरकार ने नया पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया है, यानी कि डीजीपी? तो उनका नाम है बी के भावरा। पंजाब सरकार ने उन्नीस सौ सतासी बैच के भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस अधिकारी बी के भावरा को नया पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी नियुक्त किया है। उन्होंने कार्यकारी डीजीपी सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय से पदभार ग्रहण किया है, यानी कि इनको रिप्लेस किया है। किस देश के बल्लेबाज धनुष्का गुणाथिलाका ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो दोस्तों धनुष्का गुणाथिलाका ये श्रीलंका के टेस्ट क्रिकेटर हैं। किस मलयालम फिल्म निर्देशक ने केरल चलचित्र अकादमी के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है? राइट आंसर है रंजीत बालकृष्णन। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण सेकंड कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त यानी कि ओडीएफ प्लस गांव की सूची में देश में पहले स्थान पर कौन रहा है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पहले स्थान पर है तेलंगाना। कौन है? तेलंगाना। रोटोमैक ग्रुप के प्रबंध निदेशक का जनवरी 2022 में निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो देखिए इनका नाम था विक्रम कोठारी। दोस्तों आपने एक पेन यूज किया होगा रोटोमैक, ठीक है, उसी कंपनी के ये निदेशक थे। देखिए यहाँ लिखा है कभी इंडियाज पेन किंग के रूप में जाने जाने वाले, यानी कि ये विक्रम कोठारी की बात कर रहा है, को उन्नीस सौ बानवे में लेखन उपकरण ब्रांड रोटोमैक के लॉन्च के साथ प्रसिद्धि हासिल हुई थी इन्हें।
किस देश के वैज्ञानिकों ने फैक्ट्री रोबोट बनाया है जो दिमाग पढ़ सकता है? तो ये बनाया है चीन ने। चीन में शोधकर्ताओं ने एक औद्योगिक रोबोट विकसित किया जो मानव सहकर्मी के दिमाग को छियानवे परसेंट सटीकता के साथ पढ़ सकता है। गुरु गोविंद सिंह जयंती, जिसे प्रकाश पर्व पर्व के नाम से जाना जाता है, कब मनाया गया? तो ये 9 जनवरी को मनाया गया है। देखिए, यह सिखों के दसवें गुरु थे, गुरु गोविंद सिंह की जयंती है। यह औपचारिक रूप से 9 साल की उम्र में सिखों के नेता और रक्षक बन गए थे। उनके पिता गुरु तेग बहादुर सिख गुरु औरंगजेब द्वारा शहीद कर दिए गए थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश में डेल्टा क्रोन नामक एक नया कोविड वेरिएंट मिला है? तो ये मिला है साइप्रस में। कहाँ में, कहाँ मिला है? साइप्रस देश में। किसने टेनिस में ऑस्ट्रेलिया में एडिलेड इंटरनेशनल डबल ट्रॉफी जीती है? तो हम पुरुष वर्ग की बात कर रहे हैं, तो ये जीती है रोहन बोपन्ना और राजकुमार रामनाथन ने। भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो उनका नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनका नाम है भरत सुब्रमण्यम। अडानी पावर ने किसे मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त किया है? तो उनका नाम है शेर सिंह खाइयाला, ठीक, खाई लिया। किस देश के खिलाड़ी क्रिस मॉरिस ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है? तो इनका नाम है दक्षिण अफ्रीका के हैं ये, ठीक है, क्रिस मॉरिस किस देश के हैं? दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर हैं और इन्होंने संन्यास की घोषणा की। राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 का थीम यानी कि विषय क्या है? तो इसका विषय है it's all in the mind, ठीक है। उन्नीस सौ पिचासी में भारत सरकार ने स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन यानी कि 12 जनवरी को उनके सम्मान में इस दिन के रूप में घोषित किया है। जैकब्स क्रीक की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो ये बनी है क्रिकेटर मिताली राज। ऑस्ट्रेलियाई वाइन ब्रांड जैकब्स क्रीक ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान और पद्मश्री पुरस्कार विजेता मिताली राज को अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। Ratan Ratan N Tata the authorised biography के लेखक कौन है? तो देखिए इस, इसके लेखक हैं डॉक्टर थॉमस मैथ्यू। कौन है? Doctor Thomas Mathew. Important question है, भारतीय रेलवे ने केवडिया स्टेशन का नाम को किस नाम से जाना जाएगा? तो भारतीय रेलवे के केवड़िया स्टेशन को अब एकता नगर रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। रेल मंत्रालय ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के पास स्थित स्टेशन के नाम को बदलने को मंजूरी दे दी है। यह बड़ौदा डिवीजन के अंतर्गत आता है। निकारागुआ के राष्ट्रपति ने 10 जनवरी 2022 को अपने लगातार चौथे कार्यकाल के पद की शपथ ली है। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है डेनियल ओर्टेगा। क्या नाम है? डेनियल ओर्टेगा। ये निकारागुआ के चौथे यानी कि चौ, लगातार चौथे कार्यकाल के राष्ट्रपति बनेंगे। किस राज्य सरकार ने मातृत्व अवकाश का लाभ 90 दिन से बढ़ाकर 180 दिन कर दिया है? तो राइट आंसर है उड़ीसा राज्य ने। किसने किया है? उड़ीसा राज्य ने।
क्वेश्चन नंबर एक, देश का पहला एलपीजी सक्षम एवं धूम्रपान मुक्त राज्य कौन बना है? तो देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको देख लीजिए। यह मील का पत्थर केंद्र द्वारा शुरू की गई उज्ज्वला योजना और गृहिणी सुविधा योजना के कारण हासिल किया गया था। सरकार ने धुएं से निजात पाने के लिए उज्ज्वला योजना शुरू की थी। ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं की सहायता के लिए गृहिणी सुविधा योजना शुरू की गई थी। ठीक है, अब आपको याद रखना है देश का पहला एलपीजी सक्षम एवं धूम्रपान मुक्त राज्य कौन बना है? तो ये बना है आपका हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। किस देश में कोविड 19 का नया वेरिएंट जिसका नाम रखा गया है आई एच यू मिला है? ठीक है, तो ये मिला है दोस्तों फ्रांस में। कहां पर? फ्रांस में। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर बनते हैं। फ्रांस में वैज्ञानिक और विशेषज्ञों ने कथित तौर पर कोविड 19 के नए वेरिएंट आई एच यू की पहचान की है। नया वेरिएंट को ओमिक्रोन ओम ओमाक्रोम की तुलना में अधिक उत्परिवर्तित तनाव कहा जाता है। देखिए इसका नाम याद रखिएगा, B point one point six four zero point two या फिर आई एच यू वेरिएंट को सबसे पहले संस्थान आई एच यू मेडिटेरेंस इन्फेक्शन में शिक्षाविदों द्वारा पहचाना गया था। इसमें 46 उत्परिवर्तन शामिल हैं जो कि ओमिक्रोन से अधिक हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप को जीता है? तो सही आंसर है अपने देश भारत ने। ठीक है दोस्तों, अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप को किसने जीता है? भारत ने। अब यहां पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है आपके लिए। भारत ने डकवर्थ लुईस पैटर्न के माध्यम से दुबई में बारिश से बारिश से बंदित एक एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय फाइनल में श्रीलंका को 9 विकेट से हराकर, किसको हराया है? श्रीलंका को 9 विकेट से हराकर अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप पर कब्जा कर लिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन शुरू की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो सही आंसर हो जाएगा आपका चीन ने। ठीक है दोस्तों, चीन ने दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन की शुरुआत की है। यहां से आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट मिलेंगे, तो देखिए हम देखते हैं इनको। संघाई, चीन का एक शहर है संघाई। संघाई ने दुनिया में सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क वाले शहर के रूप में अपनी रैंक बरकरार रखते हुए दो नई मेट्रो लाइन खोली हैं। नई लाइनों के साथ संघाई के मेट्रो नेटवर्क की कुल लंबाई 831 किलोमीटर हो गई है, जो दुनिया में सबसे लंबी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो देखिए दोस्तों, झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा की कि उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी यूपी झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रानी लक्ष्मीबाई के नाम पर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, किसे मरणोपरांत मुंबई प्रेस क्लब द्वारा 2020 के लिए जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर के रूप में सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किए गए हैं दानिश सिद्दीकी। ठीक है दोस्तों, Danish Siddiqui, photo journalist, photo journalist Danish Siddiqui, जिनकी अफगानिस्तान में एक असाइनमेंट के दौरान मृत्यु हो गई थी, उन्हें मरणोपरांत मुंबई प्रेस क्लब द्वारा 2020 के जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर के रूप में सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, किसे रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है विनय कुमार त्रिपाठी। भारतीय रेल सेवा के उन्नीस सौ तिरासी बैच के विनय कुमार त्रिपाठी को रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कौन इजी ईज माई ट्रिप के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? तो बॉलीवुड अभिनेता विजय राज और वरुण शर्मा इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे नस्ल संरक्षण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो केरल पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान विश्वविद्यालय को, ठीक है, नस्ल संरक्षण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां से बनते हैं, इनको देख लीजिए। देखिए, केरल पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के तहत पोल्ट्री प्रजनन मन्नुथी पर अखिल भारतीय समिति अनुसंधान परियोजना ने 2021 के लिए राष्ट्रीय नस्ल संरक्षण पुरस्कार प्रदान प्राप्त किया है। हाल ही में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने विदेशी धरती पर अपने 100 विकेट पूरे किए हैं? तो इनका नाम है जसप्रीत बुमराह। याद रखिएगा दोस्तों, जसप्रीत बुमराह ने 22 टेस्ट मैचों में घर से दूर यानी कि विदेश में 100 विकेट लेने लेने का ये मील का पत्थर हासिल किया है। इससे पहले ये कारनामा देखिए मोहम्मद आमिर के नाम है और माइकल होल्डिंग के नाम। ठीक है, इनके विकेट भी यहाँ पर लिखे हैं। सबसे कम मैचों में है ये, सबसे कम मैचों में 100 विकेट लेने वाले विदेशी धरती पर खिलाड़ी। किसे इक्वाटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है फिर से, ठीक है, दोबारा से, तो इनका नाम है वासुदेवन पीएन। ठीक है, वासुदेवन पीएन। देखिए दोस्तों, यहां से याद रखिएगा, वासुदेवन पठानी नरसिम्हन इनका पूरा नाम है। इन्हें तीन साल के लिए Equitas small finance bank limited के प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। अब बात करेंगे इक्वाटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की, तो इसकी स्थापना हुई 2016 में और मुख्यालय चेन्नई तमिलनाडु में है। किस देश के क्रिकेटर रॉस टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो देखिए दोस्तों, रॉस टेलर ये न्यूजीलैंड क्रिकेट के खिलाड़ी हैं और यहाँ से इनके बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, ये सभी तीनों प्रारूपों में यानी कि टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी में 100 से अधिक मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बने थे।
किसे जम्मू कश्मीर बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो बलदेव प्रकाश को। किसे? बलदेव प्रकाश को जम्मू कश्मीर बैंक का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है। बात करें जम्मू कश्मीर बैंक की तो इसका मुख्यालय श्रीनगर में है और स्थापना हुई 1938 में। किसे भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है? तो बी एस पठानिया ने, ठीक है, बी एस पठानिया ने भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है। ठीक है, यहां से इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बी एस पठानिया ने सेवा से सेवानिवृत्त हुए कृष्ण स्वामी नटराजन से यह पद ग्रहण किया है और ये चौबीसवें महानिदेशक बने हैं, यानी कि डीजी। ठीक है, किसने विस्तारा एयरलाइंस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ के रूप में पदभार संभाला है? तो इनका नाम है विनोद कनन। ठीक है, विस्तारा एयरलाइंस के ये सीईओ बने हैं और इन्होंने लेसी थंग, लेसी थंग का स्थान लिया है। तीन trillion dollar M cap hit हासिल करने वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो ये बन गई है एप्पल। याद रखिएगा, एप्पल डॉट इंक का शेयर बाजार मूल्य तीन ट्रिलियन तक पहुंच गया और ऐसा करने वाली दुनिया की पहली कंपनी ये बन गई। एप्पल का मार्केट कैप एक सौ बयासी दशमलव छियासी प्रति शेयर पहुंच गया था दोस्तों। ठीक है, प्रति शेयर पहुंच गया था, जिसने, जिससे यह तीन ट्रिलियन का आंकड़ा छूने वाली दुनिया की पहली कंपनी बन गई। किस देश के क्रिकेटर क्विंटन डी कॉक ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो याद रखिएगा दोस्तों, क्विंटन डी कॉक ये दक्षिण अफ्रीका के हैं। कहाँ के? दक्षिण अफ्रीका के। और साथ ही साथ याद रखिएगा, ये एक विकेट कीपर बल्लेबाज थे दक्षिण अफ्रीका के। हाल ही में विजय गलानी का निधन हुआ, वे कौन थे? तो ये नाम याद रखिएगा, विजय गलानी ये एक बॉलीवुड फिल्म निर्माता थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? तो उनका नाम है अलका मित्तल। ठीक है, ओएनजीसी में निदेशक मानव संसाधन अलका मित्तल को भारत के सबसे बड़े तेल और गैस उत्पादक तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के नए अंतरिम अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वह महारत्न कंपनी में शीर्ष पद संभालने वाली पहली महिला है, इस बात को याद रखिएगा। इन्होंने सुभाष कुमार की का स्थान लिया है। ठीक है, बात करें यदि ओएनजीसी की तो इसका मुख्यालय बसंत कुंज कुंज नई दिल्ली में है और स्थापना हुई 1956 में। किसने राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन सॉरी किसे हाँ किसने राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो उनका नाम है जी अशोक कुमार। उन्होंने महानिदेशक राजीव रंजन मिश्रा का स्थान लिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश के ऑलराउंडर मोहम्मद हफीज ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो दोस्तों मोहम्मद हफीज ये पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं और इन्होंने अब संन्यास की घोषणा कर दी है।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, किसने दक्षिणी ध्रुव के लिए एक अकेले सॉरी अकेले असमर्थित ट्रैक को पूरा करने वाली अश्वेत महिला बनकर इतिहास रचा है? तो उनका नाम है कैप्टन हरप्रीत चंडी, ठीक है। कैप्टन हरप्रीत चंडी भारतीय मूल की ब्रिटिश सिख सेना अधिकारी और फिजियोथेरेपिस्ट हैं, जिन्हें पोलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इनको पोलर प्रीत भी कहते हैं। इन्होंने दक्षिण पूर्व के लिए एक अकेले असमर्थित ट्रैक को पूरा करने वाली अश्वेत महिला बनकर इतिहास रचा है। तीन बार के ओलंपिक स्वर्ण विजेता ट्रिपल जंप चैंपियन का निधन हुआ, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है विक्टर सानेव, ठीक है। ओलंपिक ट्रिपल जंप तीन बार के स्वर्ण पदक विजेता और पूर्व विश्व रिकॉर्ड धारक विक्टर डैनियल डैनियलो डैनिलोविच सानेव का ऑस्ट्रेलिया में निधन हो गया। इनका पूरा नाम याद रखिएगा, ये है। किसने यूएनएससी काउंटर टेररिज्म कमेटी के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है? तो टी एस त्रिमूर्ति इनका नाम है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है, टी एस त्रिमूर्ति। देखिए यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट, संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस मूर्ति को 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, किसे बैंक ऑफ बड़ौदा का ब्रांड ब्रांड एंडोर्स एंडोर्सर नियुक्त किया गया है? तो ये दोस्तों शेफाली वर्मा की गई है, जो कि भारतीय महिला क्रिकेटर हैं, ठीक है। वे बैंक में अपनी विभिन्न बैंकिंग और गैर बैंकिंग पहलों के माध्यम से देश के युवाओं को लगातार समर्थन करती हैं। किसे अंक ज्योतिषी में पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है? तो इनका नाम है जेसी चौधरी, ठीक है। भारत के शीर्ष अंक शास्त्रियों में से एक जेसी चौधरी ने अंक विज्ञान में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2022 का पहला विश्व रिकॉर्ड लगभग 6000 प्रतिभागियों को प्राचीन विज्ञान के बारे में शिक्षित करके हासिल किया है। किस बैंक ने UiPath automation excellence award 2021 को जीता है? तो सही आंसर है साउथ इंडियन बैंक ने। किसने? साउथ इंडियन बैंक ने। अब यहां से कुछ फैक्ट हैं इंपॉर्टेंट, इनको देख लेते हैं। साउथ इंडियन बैंक ने क्राइसिस फॉर बिजनेस कंटिन्यूटी के तहत सर्वश्रेष्ठ ऑटोमेशन के लिए UiPath automation excellence award 2021 को जीता है। पुस्तक ममता बियॉन्ड 2021 के लेखक कौन है? तो ये दोस्तों इस बुक को लिखा है जयंत घोषला ने। किसने? जयंत घोषला ने। ये पुस्तक राजनीतिक पत्रकार जयंत घोषला द्वारा लिखित है और अरुणव सिन्हा द्वारा अनुवादित है, यानी कि उन्होंने इसका अनुवाद किया है।
किसे कृषि लागत और मूल्य आयोग के अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त किया गया? तो इनका नाम याद रखिएगा विजय पॉल शर्मा, ठीक है। 1965 में स्थापित कृषि लागत और मूल्य आयोग भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के तहत एक शीर्ष सलाहकार निकाय है, ठीक है, जिसका अध्यक्ष चुना गया है दोबारा से विजय पॉल शर्मा को। किसे शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के महासचिव के रूप में कार्यभार संभाला है? तो दोस्तों इनका नाम है झांग मिंग, ठीक है, झांग मिंग ये एक चीन के वरिष्ठ राजनयिक हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अनाथ बच्चों की मां के नाम से मशहूर किस समाजसेवी का निधन हो गया? तो उनका नाम था सिंधु ताई सपकाला, ठीक है। उन्होंने पिछले साल पद्मश्री, उन्हें पिछले साल पद्मश्री मिला दोस्तों। 40 वर्षों में 1000 से अधिक अनाथ बच्चों को इन्होंने गोद लिया और उनकी देखभाल की। उन्हें 750 से अधिक पुरस्कार मिले हैं, इस बात को याद रखिएगा। पुरस्कार राशि का उपयोग अनाथ बच्चों के लिए आश्रय बनाने में ये करती थी। अमेरिकी नौसेना के इतिहास में अमेरिकी परमाणु वाहक पोत की कमान संभालने वाली पहली महिला कौन बन गई? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन और इनका नाम है एमी बॉर्न स्मिथ, ठीक है, एमी बॉर्न स्मिथ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Indian Council of Medical Research ने ओमिक्रोन का पता लगाने वाली एक किट को मंजूरी दी है, इस किट का नाम क्या है? तो दोस्तों इस किट को नाम दिया गया है ओमिश्योर, ठीक है। किट का निर्माण टाटा मेडिकल एंड डायग्नोस्टिक द्वारा किया गया है और इसका नाम ओमिश्योर है। क्या है? ओमिश्योर। किसने जल शक्ति मंत्रालय में सचिव का पदभार ग्रहण किया है? राइट आंसर है बिन्नी महाजन। किसने? बिन्नी महाजन। दोस्तों बिन्नी महाजन आईएएस अधिकारी ने जल शक्ति मंत्रालय पेयजल और स्वच्छता विभाग में सचिव का पदभार संभाला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है। किसे बिहार उद्यमिता सम्मेलन 2021 में बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर है रोहित कुमार। मीडिया ट्रेंड्स के संस्थापक रोहित कुमार को बिहार उद्यमिता सम्मेलन 2021 में बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया है। किस देश ने 1 जनवरी 2022 को यूरोपीय संघ के घूर्णन अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है? तो राइट आंसर है फ्रांस देश ने। फ्रांस ने पिछले 14 वर्षों में पहली बार अध्यक्ष का पद संभाला है। परिषद की अध्यक्षता हर छह महीने में यूरोपीय संघ के सदस्य देशों के बीच घूमती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 जनवरी 2022 को मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला कहाँ रखी है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के मेरठ में रखी गई है मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला। देखिए यहाँ पर कुछ फैक्ट है। यह विश्वविद्यालय मेरठ के सराधना कस्बे के सलावा और केली गांव में 700 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से स्थापित किया जाएगा। विश्वविद्यालय में 540 महिलाएं और 540 पुरुष खिलाड़ी सहित 1080 खिलाड़ियों को प्रशिक्षित करने की क्षमता यहां पर होगी।
किसने किसने नई दिल्ली में किसने नई दिल्ली में इस्पात मंत्रालय के सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो उनका नाम है संजय कुमार सिंह, ठीक है। उन्होंने श्री पी के त्रिपाठी सचिव कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग की जगह ली है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने कोची मेट्रो रेल को पहली इलेक्ट्रॉनिक बोट सौंपी है? सही, सही आंसर है कोचिन शिपयार्ड, ठीक है। कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने 31 दिसंबर को कोची मेट्रो रेल लिमिटेड को पहली electric hybrid 100 pax water metro ferry सौंपी है। के एम आर एल के एमडी लोकनाथ बेहरा की पत्नी मधुमिता बेहरा ने पहली नाव का नाम मुजीरिस रखा है। क्या नाम रखा है? मुजीरिस रखा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, किसे बारबोडास, देखिए बारबोडास वैसे भी चर्चा में है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा। किसे बारबोडास में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए इनका नाम है एस बालचंद्रन, ठीक है। अब याद रखिएगा बारबोडास ने 1966 में अपनी स्वतंत्रता प्राप्त की। यह ब्रिटिश उपनिवेश बनाने के लिए लगभग 400 साल बाद दुनिया का सबसे नया गणराज्य बन गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दोस्तों आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।